नींद में सांस का अचानक बंद हो जाना, इसे मेडिकल टर्मिनोलॉजी में sleep apnea कहते हैं। ऐसा क्यों होता है, कैसे आप इसे फिक्स कर सकते हैं, आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा। sleep apnea का शिकार लोग या तो डायबिटिक, वो लोग जिन्हें शुगर हो चुकी है, या प्री डायबिटिक है, शुगर हुई नहीं है, हो सकती है, रिस्क ज़्यादा, ब्लड शुगर लेवल हमेशा बढ़ा रहता है, लेकिन इतना नहीं बढ़ता कि इन्हें डायबिटिक्स की कैटेगरी में रखा जाए। और ये ब्लड में बढ़ी हुई शुगर बॉडी में vitamin B1 की कमी कर देती है। vitamin B1 की कमी की वजह से दिमाग के निचले हिस्से, दिमाग की बेस में रीढ़ की हड्डी के ऊपर वाला हिस्सा जिसे brain stem कहते हैं, इसका फंक्शन मुतासर होता है। ये brain stem ही है जो हमारे सांस लेने का अमल, breathing, blood pressure, heart rate और डाइजेस्टिव सिस्टम को, निज़ाम निज़ाम को कंट्रोल करता है। brain stem फेफड़ों के इर्द गिर्द के जो मसल्स हैं जो सांस लेते वक्त सुकड़ते और फैलते हैं, diaphragm और इंटरकोस्टल मसल्स, इन तक सिग्नल्स लेके जाता है और हम सांस ले पाते हैं। हमारी हार्ट बीट इसके कंट्रोल में होती है, बॉडी का बैलेंस और कुछ और चीज़ें भी इसमें शामिल हैं। ये इस तरह होता है कि इसमें से एक नर्व निकलती है, एक रग निकलती है, इसे phrenic nerve कहते हैं। ये नर्व गर्दन, छाती, दिल और फेफड़ों से होती हुई diaphragm तक जाती है। ये वो मसल है जो फेफड़ों के नीचे मौजूद होता है। इसके सुकड़ने और फैलने से फेफड़ों में हवा आती है और इंसान सांस ले पाता है। vitamin B1 की कमी breathing सेंटर फंक्शन को मुतासर करती है, phrenic nerve का फंक्शन डैमेज होता है और दिमाग से ये सिग्नल diaphragm तक पहुंच ही नहीं पाता, जिसके नतीजे में sleep apnea या परसिस्टेंट हिकअप्स, हिचकी लगना या सांस का अचानक बंद हो जाना, ये सब शामिल है। देखिए, नींद में जब हम होश में नहीं होते तो कुछ चीज़ों का इख्तियार बॉडी में ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के पास चला जाता है। यह हमारे आसाबी निज़ाम का हिस्सा है। होश में हम अपनी सांस को खुद से रोक सकते हैं या सांस बहाल कर सकते हैं, लेकिन नींद में ये सब ऑटोमेटिक मोड पे चला जाता है। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम इसे कंट्रोल करता है और इसे brain stem कंट्रोल करता है। vitamin B1 की कमी ना सिर्फ brain stem के फंक्शन को मुतासर करती है बल्कि Lactic Acidosis की वजह भी बनती है, जिसमें ब्लड में लैक्टिक एसिड बढ़ जाता है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, ब्लड पीएच नीचे आ जाती है और इसकी वजह से Dyspnea या सांस लेने में मुश्किल होती है। और अगर इसकी तरफ ध्यान ना दिया जाए तो एक बीमारी जिसे Beri Beri डिजीज कहते हैं उस तक बात जा सकती है, जिसे फिर रिवर्स करना पॉसिबल है लेकिन थोड़ा मुश्किल हो जाता है। बच्चों में SIDS, sudden infant death syndrome, जिसमें एक से छह माह के बच्चे की नींद में अचानक सांस बंद हो जाने से डेथ हो जाती है, इसमें भी vitamin B1 की कमी माओं से बच्चों में ट्रांसफर होती है, जिसकी वजह से breathing सेंटर का फंक्शन डिस्टर्ब होता है और ये वजह बनता है सडन डेथ की। आप अगर इसका शिकार हैं तो अपने vitamin B1 intake पे ध्यान दें। शुगर बढ़ी हुई रहती है तो उसे कंट्रोल करें, वेट बढ़ा हुआ तो उसे कम करें, क्योंकि इसमें जो एक्स्ट्रा फैट है खासतौर पे गर्दन पे, सांस की नाली के इर्द गिर्द, ये भी एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन की वजह बनता है, इसे पिचका देता है। साइड पे सोएं, सीधा अगर आप सोते हैं तो जबान और गले में जो सॉफ्ट टिश्यूज हैं थ्रोट के, ये कमजोरी की वजह से कोलैप्स कर जाते हैं, रास्ता रोक लेते हैं हवा का, जिसकी वजह से सांस रुक जाता है। रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी से मसल्स टोन्ड अप होते हैं, जिसमें गले के मसल्स भी शामिल हैं, मसल्स स्ट्रांग होते हैं। एक्सरसाइज से ओवरऑल वेट कम होता है और sleep quality अच्छी होती है। फिर उसके बाद डाइट में दही एक अच्छा सोर्स है vitamin B1 का। कीनू, माल्टे, grapefruit, watermelon, whole grain आटा या चक्की का आटा, बगैर छना हुआ आटा, मछली, मटर, दालें, इन सब में vitamin B1 पाया जाता है। फिर उसके बाद सर्दियों में हवा खुश्क हो जाती है जो रेस्पिरेटरी इरिटेशन की वजह बनती है, तो एक ह्यूमिडिफायर अगर आप ले लेते हैं तो ये भी हेल्पफुल रहता है। आपका चैनल पे आने का शुक्रिया, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।